के नियूस खबरों के नई पहचान प्राप्ति जानकारी अनुसार मुहम्मद अक्तर मंगलवार को मुगमा मोर्स्तित सबजी बजार में सबजी खरीदने के कर्म में एक सबजी विक्रिता से 30 रुपे की सबजी खरीदी और 200 रुपे का नोट दिया सबजी विक्रिता ने 30 रुपे सबजी काट कर बाकी 170 रुपे आरोपी को दे दिये और वहां से चलता बना जब सब्जी विक्रिता ने आरोपी के पास से मिला दोसों का नोट बजार में चलाने की कोशिश की तब सब्जी विक्रिता को पता चला की वह दोसों का नोट जाली है ऐसा पता चलते ही सब्जी विक्रिता के होश उड़ गए लेकिन हिम्मत से काम लेते हुए मुगमा मोड के दुकानदारों ने आरोपी को पकरने की योजना बनाई बुद्वार को फिर से आरोपी मुगमा स्थित सब्जी बजार में गया जैसे ही भुकता भोगी सब्जी विक्रिता की नजर आरोपी पर पड़ी सब्जी विक्रिता ने आरोपी को पकड़ा और सोर मशा कर सभी दुकानदार को इकठा कर लिया और तुरंत इसकी सूचना निर्सा पुलीस को दी गई निर्सा पुलिस ने मुगमास्ते सबजी बजार पहुचकर आरोपी को अपने हिरासत में ले लिया जब पुलिस ने आरोपी के कपड़े की जाच की तो आरोपी के पास से 100 दोसों के कुल मिलाकर 2000 रुपे मिले पुलिस चपत रुपए को बैंक में ले जाकर जाच कर रही है है कि 2000 रुपए में कितने नोट असली है और कितने नकली उनको हम कहें पर देख चुके है तो नोट असली है तो इसको देखे आउड देखा परेशाई काहां ने वाले हैं कांट कौन सा काटा कौन सा काटा इसामने काटा मौना काटा तो यह किनना दिन से अको धन्दा चड़ रहा है तिन चार तिन सामरा पैसा हमको मिला तब हम चला रहे हैं तो यह आपको आपको यह पकड़ाया इसका यह दंदा है हम लोग मोण में दुकंदा लोग तो दिन से परिसान है कल भी सबजीवला लोग को चलाया मार्केट में और बच्चा लोग भी बेढ़ता है चलाया है तो हम लोग ताक में थे ही सब्जीवला लोग इसको पकड़ा है तो वहीं हम लोग आज पकड़की इसको रखें हैं हम लोग को लगा कि भाई जरूर मार्केट में अथी हो रहा इसका पहले भी मोबाइल चोरी हो रहा तो सब्जीवला लोग थोड़ा सतक भी रहता है झाल